स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं ICAR PG and PHD के काउंसलिंग के बारे में। आप सभी स्टूडेंट्स को पता होगा कि कल नाइट में कुछ अपडेट्स है वो आपके सामने निकल के आई थी। उसमें एक ईमेल भी काफ़ी स्टूडेंट्स को आया था कि 22 तारीख तक आपका लास्ट डेट है for registration and choice filling को लेके, ठीक है। लेकिन इससे काफ़ी कंफ्यूज स्टूडेंट्स हो चुके हैं क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पे न कोई ब्राउचर आया है, न ही कोई सीट मैट्रिक्स रिलीज किया गया है, न ही कोई काउंसलिंग शेड्यूल दिया गया है। तो इससे स्टूडेंट्स काफ़ी परेशान हो गए कि भैया हो क्या रहा है, ठीक है। काफ़ी स्टूडेंट्स है वो कन्फ्यूजन्स में है कि वीडियोस फेक है, तो ऐसी कोई भी बात नहीं है। आपका इस बार जो है COUNSELLING PROCESS में चेंज किया गया है। लास्ट ईयर की है तरह आपका ये नहीं हो रहा है कि सबसे पहले आपका काउंसलिंग शेड्यूल रिलीज़ किया जाएगा और उसके बाद में आपका चॉइस फिलिंग होगा। इस साल पहले आपसे रजिस्ट्रेशन करवाया जा रहा है। रजिस्ट्रेशन का मतलब इस साल पहले रजिस्ट्रेशन होता था, आपका payment process कंप्लीट करके आपका चॉइस फिलिंग के लिए ऑप्शंस आ जाते थे। लेकिन इस साल पहले कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करवाए जा रहे हैं जिसमें आपका एजुकेशन डिटेल्स दी जाएगी, उसके साथ ही साथ आपका कुछ अपलोड सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा, फोटोज़ अपलोड होंगी और उसके साथ ही साथ एजुकेशन जो डिटेल्स है वो आपको फिलअप करनी पड़ेंगी और आपके डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इस बार काउंसलिंग का जो आपका स्टेप्स है वो ये नहीं है कि आप सीधे रजिस्ट्रेशन के लिए जाओगे। इस बार पहले आपको डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है, और उसके साथ ही साथ आपको आगे डिटेल्स भी देनी पड़ेंगी। तो चलिए एक बार स्टेप बाय स्टेप सारे स्टेप्स की बात करते हैं कि कैसे आपको आईसीआर का पीजी PHD का काउंसलिंग कंप्लीट करना है। यदि आप भी हमारी टीम से काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, पूरा स्टेप बाय स्टेप काउंसलिंग में हेल्प लेना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर से आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे आईसीआर की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आना है। आईसीआर की ऑफिशियल वेबसाइट है I C R admission dot in, ठीक है। इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आप आओगे तो इस तरह से आपका इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे इतना दिखाया गया है कि आपका choice filling will be open soon, ठीक है। जैसे लेकिन यहाँ पे आपको कोई ब्राउचर भी नहीं दिया गया है पीजी PHD के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जब भी आपका काउंसलिंग स्टार्ट होगा तो यहाँ पे आपको ब्राउचर दिया जाएगा। लेकिन पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको ईमेल सबके पास आया है, साइड में मैं ईमेल दिखा रहा हूँ, ऐसा ईमेल आपके पास सबके पास आया होगा। यदि नहीं भी आया है, ठीक है, तो भी आप अपना एप्लीकेशन लॉगिन एक बार जरूर कर लीजिए। जैसे आप एप्लीकेशन लॉगिन करोगे तो मैंने पहले किसी स्टूडेंट्स का लॉगिन कर रखा है, ठीक है। तो इस तरह से लॉगिन करने पे आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो वहाँ पे आपको तीन चार चीज़ें दिखाई देंगी। यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखाई देगा रजिस्ट्रेशन फॉर सीट, उसके बाद में आपका एप्लीकेशन फीस पेमेंट, ठीक है, और यहाँ पे ये सब दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप गौर से देखिए, जैसे आप एप्लीकेशन फीस पेमेंट पे आप करेंगे तो यहाँ पे आपका फीस पेमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। वो फीस पेमेंट क्यों नहीं हो रहा है? सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना होगा? रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर सीट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको देखो इस तरह का शो होगा। यहाँ पे यदि पीजी के स्टूडेंट है तो यहाँ पे आपका पीजी शो होगा। यदि आप PHD के शो है, PHD के स्टूडेंट है तो PHD यहाँ पे शो होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे पीजी के हो तो पीजी करके यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस इनकम्प्लीट है, ठीक है। तो ये जो इनकम्प्लीट आपका दिखा रहा है, ठीक है, इस पर आपको जस्ट काम करना है, ठीक है। इसको अपना चॉइस पूरा करना है, जो आपके इनकम्प्लीट है उसको कंप्लीट करना है। वो कैसे कंप्लीट करना है वो हम एक बार आपको बता देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक और चीज़ ध्यान से देखिएगा, तो जैसे कि यहाँ पे एडिट व्यू पे, ठीक है, तो एडिट व्यू पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जैसे आप जाओगे, क्लिक करने के बाद आपका एक न्यू प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको चार पोर्शंस पांच पोर्शन दिखाई देंगे जिसमें आपका एप्लीकेशन डिटेल्स होगा, ठीक है। उसके यहाँ पे देखो एप्लीकेशन डिटेल, आपका सिग्नेचर, फोटोज अपलोड करने पड़ेंगे, एजुकेशन डिटेल आपकी होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स मतलब सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने और सारे के ओरिजिनल की कॉपी होनी चाहिए, मतलब जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है उसकी कॉपी है वो आप पीडीएफ बना के यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। उसके साथ ही साथ यहाँ पे आपका जो है कंफर्म कर लेना है, ओके। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको REGISTRATION कंप्लीट करना है। यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन इस पे जाओगे, ठीक है, तो यहाँ पे पहले इस पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सारी डिटेल्स आपको आ जाएंगी, तो इसमें क्या क्या चेंजेस कर सकते हो वो आप चेंज कर लीजिएगा, ठीक है। अपने अल्टरनेट मोबाइल नंबर दे दीजिएगा, कहाँ से है कहाँ नहीं है, वो सारी चीज़ एड्रेस वगैरह सब आप दे देंगे। तो यहाँ पे आपको पूरा एड्रेस वगैरह सब देना है, ओके। ये चीज़ आपको समझ में आ गया। उसके बाद में आपको एजुकेशन डिटेल पे जाना है, ठीक है। तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सारी डिटेल्स देके इसको सेव करना पड़ेगा। सेव करने के बाद आप प्रोसेस पे जा सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये अपना कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट्स, एजुकेशन डिटेल्स, आपका जो भी यूजी पीजी जो भी है आपका, ठीक है, वो आप पूरा इन्फॉर्मेशन पूरा कर लीजिएगा, ओके। उसके साथ ही साथ आपको फोटोज़ वगैरह अपलोड करनी पड़ेंगी। एप्लीकेशन डिटेल्स आपका कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पे आ, अपना फोटो, ठीक है, और सिग्नेचर, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखिए, जब फोटो और सिग्नेचर आप अपलोड कर रहे होते हैं तो फोटो और सिग्नेचर में आपका व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, क्लियर आपका मेंशन होना चाहिए, ठीक है। वहाँ पे फाइल का साइज भी दिखा देगा, सब पीडीएफ फॉर्म में आपको अपलोड कर देना है, ओके। उसके बाद में आपका क्या होगा, जस्ट आपको नेक्स्ट एजुकेशन डिटेल देके और उसको कंप्लीट कंप्लीट कर लेना है, ओके। तो ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई। I hope ये सब चीज़ स्टूडेंट्स कर लेंगे। यदि किसी स्टूडेंट्स को लगता है कि हमें इसके बारे में और भी हेल्प चाहिए, आपको हमारी टीम से हेल्प चाहिए फॉर REGISTRATION के लिए, COUNSELLING PROCESS के लिए, उसके साथ ही साथ चॉइस प्रेफरेंस के लिए, और लास्ट तक जब तक आपका काउंसलिंग कंप्लीट नहीं हो जाता उस तक सीट मैट्रिक्स किस कॉलेज में कितना वैकेंट रहेगा, किस कॉलेज की कितनी फीस रहेगी, सारी ए टू जेड डिटेल आपको हमारी टीम के द्वारा पर्सनल Whatapp group पे आपको दे दिया जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स हमारे पर्सनल Whatapp group में ज्वाइन होना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पे चल रहे व्हाट्सअप नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए, I hope सब चीज़ समझ में आ गया होगा। अभी तीन स्टेप में आपका काउंसलिंग कंप्लीट होगा, जिसमें REGISTRATION पहले होगा, उसके बाद में आपका एप्लीकेशन फीस पेमेंट होगा, एंड then आपका चॉइस फिलिंग होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको REGISTRATION कर लेना है, उसके बाद ही आपका कंप्लीट होने के बाद आपका फीस पेमेंट का ओपन होगा, ठीक है। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और बहुत ही अच्छा लगा होगा आपके।